The rain will affect young plants life. After two days of rain, the young plants are looking greener than before and they have some blooming flowers also. This is the good effect of rain. Friends, affect is the verb and effect is the noun. इन दोनों वर्ड्स का यूज अलग-अलग सेंटेंस में किया गया है और दोनों का जो मीनिंग है वो दोनों ने सेंटेंस का मीनिंग चेंज कर दिया गया है, लेकिन इनका जो साउंड है वो सिमिलर होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे वर्ड जिनका साउंड सिमिलर हो लेकिन यूज डिफरेंट हो उनको कहते हैं होमोफोन्स। और आज हम इसी चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। Friends, myself Ankit, your English trainer, and अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साइड में दिए गए बेल बटन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहेगा। फ्रेंड्स, वीडियो जरा सी भी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा कि वीडियो कैसी लगी और आपको अगली वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। मैं डेफिनेटली उसी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो बना के दूंगा फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, हमने समझा कि एक वर्ड जो Affect है वो, अ, वर्ब होता है और दूसरा वर्ड Effect नाउन होता है। इन दोनों को हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जो Affect है, affect is the action and effect is the result. मतलब एक्शन करने के बाद जो रिजल्ट मिला हमें उसको हम Effect कहते हैं। इनके मीनिंग को और भी अच्छा, अच्छी तरह से क्लियर करने के लिए हमें कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प लेनी पड़ेगी, जिससे कि ये इनका मीनिंग जो है अच्छे से क्लियर हो, हो जाएगा friends. So without, without wasting the time, let's begin.
Means verb और Effect मीन्स नाउन होता है। सेकंड थिंग जो है, affect to act on something to cause a change. जब कोई चेंज लाना हो तो Affect होता है। अब ये सेंटेंसेस है फ्रेंड्स, इन सेंटेंसेस की हेल्प से आप इनको समझ सकते हैं। आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं समझने के लिए। ये मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं।
सो फ्रेंड्स, आई होप कि इन दोनों वर्ड्स का जो डिफरेंस है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैं इन दोनों को अच्छे से आपको समझा पाया हूँ फ्रेंड्स। वीडियो अगर ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। इन दोनों सेंटेंसेस, इन दोनों वर्ड्स का यूज़ करके आप दो सेंटेंस प्लीज़ बनाइएगा और वीडियो को आगे अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी कीजिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं तो प्लीज़, अ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को भी, अ, दबा दीजिए फ्रेंड्स, और मुझे आप प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं ऐसे ही आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आता रहूँ friends. See you in the next video. Till then take care, bye bye.